ब्रादवे तोहडे विदेश जान दे सुपने अनुदेवेगा हकीकत दी उडान मतलब आप सेटरे जाके अपना पासपोर्ट बेरा अपॉइंटमेंट के जमा करवा सकते थे निकलवा सकते थे या फिर आपको ऑनलाइन प्रॉसेस करना पड़ता था अब उन्योंने इसे हटा दिया है अब मंडे टू फ्राइड़े आप अपनी वी एफेस अपॉइंटमेंट अपने पासपोर्ट समिशन की ले सकते हैं और अपने पासपोर्ट की कलेक्शन कर सकते हैं और जो आउनलाइन वाला concept है वो hand by hand चलता रहेगा बट Saturday वाले को बंद कर दिया गया है तो मतलब अब आपकी stamping जैसे ही आपका passport आएगा आपको Saturday की wait करने की जरूरत नहीं है आपको online pick up करने की जरूरत नहीं है आप straight way VFS की website पे जाके अपने appointment लेके अपना जो passport है वो जमा करवा सकते हैं और stamping के बाद वापस ले सकते हैं so traveling जो होगी वो September वालों की अब fast हो चुकी है so Canada की तरफ से जतनी जादा backlog और जतना जादा fast process student के लिए किया जा रहा है that is a good sign for the coming intake specially for January and May student और January वाले अब Canada ने जिस तरह से refusal दिया उससे आप लोगों को बहुत कुछ सीखने की जरूरत है so अपने profile की detail assessment समझें और profile eligible है तभी proceed करें Broadway की team से अपने profiles को एक बार cross check कर लें अपने eligibility को check कर लें जो बच्चे refused है देकार they are also most welcome to see me और मुझे आके मिल सकते हैं आज के दिन मैं रहूंगा हुशारपूर office so कोई भी student मेरे से मिलना चाता है वो आज हुशारपूर office तीन बज़े तक आके मुझे मिल सकता है और Canada को लेके जो भी study visa के लेके confusions and doubts है उन्हें आप दूर कर सकते हैं इस channel को जरूर subscribe करके रखें ताकि आप कभी भी कोई भी latest important update मिसना करें आज के लिए इतना फिर मिलेंगे थाइंक्यू